Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको डी फार्म सेकेंड ईयर का सब्जेक्ट Biochemistry, जिसका लेक्चर नंबर सेकंड पढ़ाएंगे। दोस्तों अगर आपने लेक्चर नंबर फर्स्ट नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से उस लेक्चर को पढ़ लीजिए। उस लेक्चर में हमने कवर किया था दोस्तों डेफिनेशन ऑफ Carbohydrate और क्लासिफिकेशन ऑफ Carbohydrate और मोनोसेकेराइड को उसमें हमने कवर किया था। दोस्तों इस लेक्चर में हम आपके लिए Diasaccharide वाले टॉपिक को कवर करेंगे और उसके बाद दोस्तों जो भी टॉपिक्स आपके बचे हुए हैं वह नेक्स्ट लेक्चर में हम उसको कवर कर लेंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है व्हाट्सएप ग्रुप की, उसमें मेरा जो नंबर दिया गया है उस पर जब आप वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का फ़ोनपे करके स्क्रीनशॉट सेंड कर देंगे तो आप ग्रुप में ऐड हो जाएंगे। आपको सभी पीडीएफ, मॉडल पेपर और जितने भी मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन होंगे डी फार्म सेकेंड ईयर के आपको मिलते रहेंगे उस ग्रुप पे। तो दोस्तों शुरू करते हैं उस वीडियो को और बताते हैं आपको Diasaccharide वाले टॉपिक को। अगर आपने अभी तक चैनल अपने कॉलेज ग्रुप में नहीं शेयर किया है तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए। तो Diasaccharide वाली स्क्रीन पीछे लगी हुई है, हम बताते हैं कि Diasaccharide क्या होता है। तो दोस्तों Diasaccharide क्या होता है, देखिए जिसमें दो शुगर मॉलिक्यूल्स होते हैं, डाई मीन्स दो, यानी जिसमें दो शुगर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको Diasaccharide कहा जाता है। जो ग्लाइकोसिडिक जो बॉन्ड होता है उससे आपस से जुड़े होते हैं। जो Diasaccharide होते हैं वह जिस बॉन्ड से जुड़े होते हैं उसको कहते हैं ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। और Diasaccharide ह्यूमन बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करने का वर्क करते हैं। जो Diasaccharide होते हैं वह ह्यूमन बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। और बहुत से कॉमन एग्जाम्पल होते हैं Diasaccharide के, जैसे Maltose, लैक्टोज और सुक्रोज। तो दोस्तों आपने देखा कि दो शुगर मॉलिक्यूल्स जो मिलकर बना होता है उसको Diasaccharide कहते हैं। और Diasaccharide के एग्जाम्पल हैं Maltose, लैक्टोज एंड सुक्रोज। उसके बाद अब हम इसके एग्जाम्पल के स्ट्रक्चर और एग्जाम्पल की थ्योरी थोड़ी सी आपको पढ़ाएंगे। तो देखिए दोस्तों नीचे की तरफ लिखा हुआ है कि लैक्टोज, लैक्टोज किससे मिलकर बना होता है, यानी लैक्टोज जो होता है वह बीटा गैलेक्टोज और बीटा ग्लूकोज से मिलकर बना होता है। और Maltose अल्फा ग्लूकोज और प्लस अल्फा ग्लूकोज से मिलकर बना होता है। और जो सुक्रोज होता है वह ग्लूकोज और फ्रक्टोज से मिलकर बना होता है। तो इस वाले लेक्चर में आपको लैक्टोज, Maltose और सुक्रोज के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ना होगा। अगर आप स्ट्रक्चर के बारे में अच्छे से पढ़ लेंगे आपको Diasaccharide वाला जो टॉपिक है अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद आपका टॉपिक शुरू करेंगे हम पॉलीसेकेराइड नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों हम बहुत जल्दी कोशिश करेंगे कि आपके सिलेबस को बहुत अच्छे से और बहुत जल्द पढ़ाने की कोशिश करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम फर्स्ट ईयर भी स्टार्ट कर देंगे अपने चैनल पर। जो फर्स्ट ईयर वाले न्यू स्टूडेंट होंगे उनको आप शेयर कर देंगे चैनल और वह अपने नोट्स तैयार कर लेंगे इस चैनल से। तो सबसे पहले बात करते हैं Maltose की, कि Maltose क्या होता है। तो देखिए पीछे स्क्रीन आपकी लग गई है Maltose वाली। तो Maltose के बारे में थोड़ा सा आपको बताते हैं कि Maltose होता क्या है। यानी यह टू ग्लूकोज यूनिट से मिलकर बना होता है। जो Maltose होता है, जब दो ग्लूकोज यूनिट को मिला देते हैं तो Maltose का निर्माण हो जाता है। और इसमें पहले ग्लूकोज का फर्स्ट कार्बन एटम, यानी जो पहला ग्लूकोज होता है उसका फर्स्ट कार्बन एटम और सेकेंड ग्लूकोज के फोर्थ कार्बन आइटम से जुड़कर Maltose का स्ट्रक्चर तैयार कर देता है। यानी जो पहला ग्लूकोज होता है उसका जो होता है सेकेंड ग्लूकोज से ऐड होता है, जो फोर्थ वाला होता है, देखिए इसमें लिखा हुआ है, इसमें पहले ग्लूकोज का फर्स्ट कार्बन एटम, यानी जो पहला ग्लूकोज होता है उसका first carbon atom second glucose के फोर्थ कार्बन आइटम से जुड़कर Maltose का निर्माण कर देता है। आगे जब आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको ये वाली लाइन समझ में आ जाएगी। और ये दोनों स्ट्रक्चर जिस बॉन्ड से जुड़े होते हैं उसे ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहते हैं। यानी जो Maltose का निर्माण होता है तो Maltose के स्ट्रक्चर में जिस बॉन्ड से दोनों आइटम जुड़े होते हैं, यानी ग्लूकोज और ग्लूकोज जुड़े होते हैं, उसको हम कहते हैं ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। उसके बाद दोस्तों आप इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए Maltose का, आपके सामने पीछे स्क्रीन लग गई है। तो पहले आप अल्फ़ा ग्लूकोज जो हमने फर्स्ट लेक्चर में आपको पढ़ाया था, साइक्लिक वाला स्ट्रक्चर पढ़ाया था, तो आप इसमें पहले अल्फ़ा ग्लूकोज को बनाएंगे। यानी अल्फ़ा ग्लूकोज में फर्स्ट पोजीशन पर जो H ऊपर होगा वो H नीचे होगा। और उसके बाद फिर दूसरा आप अल्फ़ा ग्लूकोज सेम स्ट्रक्चर इसी तरीके का आप बना लेंगे। यानी पहला ग्लूकोज आप बना लिए हैं अल्फ़ा ग्लूकोज, फिर सेकंड वाला आप इसी तरीके का जब बना लेंगे तो इसका जो फर्स्ट वाले की फर्स्ट पोजीशन है और सेकंड वाले की जो फोर्थ पोजीशन है, इसका OH और फर्स्ट वाले का H दोनों एक साथ मिलकर जल के रूप में बाहर निकल जाएंगे। और जो नेक्स्ट स्ट्रक्चर आपका Maltose का बनेगा तो दोनों स्ट्रक्चर O से जुड़ जाएंगे। यहाँ पर देखिए O लिखा हुआ है, दोनों स्ट्रक्चर O से जुड़ गए हैं। बहुत ही सरल स्ट्रक्चर है Maltose का, आप इसको आसानी से समझ सकते हैं और अच्छे से इसको अपने आप बना भी सकते हैं। तो दोस्तों आप देख लीजिए alpha glucose plus alpha glucose दोनों को जब मिला देंगे तब Maltose का निर्माण हो जाता है और जो जल होता है वह निकल जाता है।
और इनके बीच जो बॉन्ड बनता है उसको कहते हैं one comma four glycosidic bond. तो आपको Maltose के स्ट्रक्चर में बस इतना ही पढ़ना है, यानी थोड़ा सा उसकी थ्योरी पढ़नी है और उसका स्ट्रक्चर पर बहुत ज़्यादा आपको ध्यान देना है, उसका स्ट्रक्चर बहुत अच्छे से समझ लेना है। फिर बात करते हैं लैक्टोज के स्ट्रक्चर की, कि लैक्टोज का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो लैक्टोज का स्ट्रक्चर के बारे में पहले थोड़ी सी थ्योरी पढ़ते हैं कि थ्योरी क्या होती है। तो इसमें एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज का होता है और एक मॉलिक्यूल गैलेक्टोज का होता है। तो पहला स्ट्रक्चर जो होगा वह आप पहले ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बना लेंगे साइक्लिक वाला, और दूसरा आप गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर साइक्लिक वाला बना लेंगे। और उसके बाद इसमें गैलेक्टोज की फर्स्ट पोजीशन का कार्बन एटम, जो गैलेक्टोज होता है उसकी फर्स्ट पोजीशन का कार्बन एटम ग्लूकोज के फोर्थ पोजीशन के कार्बन एटम से लिंक हो जाता है। यानी जो गैलेक्टोज है उसकी फर्स्ट पोजीशन का कार्बन एटम और जो ग्लूकोज होता है उसकी फोर्थ पोजीशन के कार्बन एटम से लिंक हो जाता है। इस लिंकेज को ग्लाइकोसिडिक लिंकेज कहते हैं। इसे वन कॉमा यानी बीटा वन कॉमा फोर से सिंबलाइज्ड किया जाता है। तो दोस्तों जब आप स्ट्रक्चर बना लेंगे तो आप थ्योरी अपने आप इसकी लिख देंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आप लैक्टोज के स्ट्रक्चर को देखिए, पीछे स्क्रीन लगी हुई है, देखिए पीछे। इसमें आप पहले बीटा गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर बनाइए, यानी जो हमने फर्स्ट लेक्चर में आपको गैलेक्टोज की साइक्लिक वाला स्ट्रक्चर दिखाया था और समझाया भी था उसमें। तो पहले आप बीटा गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर आप अपने आप बना लीजिए अपनी कॉपी पर, और उसके बाद बीटा ग्लूकोज का स्ट्रक्चर तैयार कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, इसमें जो बीटा गैलेक्टोज है पहला वाला स्ट्रक्चर है, इसकी फर्स्ट पोजीशन का कार्बन एटम जो होता है, जो बीटा गैलेक्टोज है इसकी फर्स्ट पोजीशन का जो कार्बन एटम होता है वह आपका बीटा ग्लूकोज के फोर्थ पोजीशन के कार्बन एटम से जुड़ा होता है। इसमें देखिए पीछे लिंकेज भी दिखाई गई है, हमने दिखाई भी है, इसको तैयार किया है, अपने आप लिखा हुआ है। और दोस्तों इसका जो ऊपर वाला जो एच है वह नीचे वाले ओ एच से जब मिक्स हो जाएगा यानी जुड़ जाएगा और वाटर के रूप में निकल जाएगा। तो आपका वन कमा फोर ग्लाइकोसिडिक जो लिंकेज होती है, जो बॉन्ड होता है, वह आपका बॉन्ड बन जाएगा और आपका जो लैक्टोज वाला स्ट्रक्चर है वह स्ट्रक्चर इसमें बन जाएगा। तो आपको सबसे पहले पहली वीडियो देखनी है, उसमें आपको साइक्लिक स्ट्रक्चर तीन के याद कर लेने हैं। आपको ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज के स्ट्रक्चर साइक्लिक वाले याद कर लीजिए। बस जब वो स्ट्रक्चर आपको याद हो जाएंगे तो आपको इन स्ट्रक्चर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी।
आप देखिए बीटा गैलेक्टोज का आपको स्ट्रक्चर अगर याद होगा तो पहले आप बीटा गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर बना लीजिए और उसके बाद बीटा ग्लूकोज का स्ट्रक्चर आप तैयार कर लीजिए। दोनों को ऐड कर दीजिए। ऐड करने के बाद one comma four glycosidic bond उसमें लगा दीजिए। उसके बाद आपका लैक्टोज वाला स्ट्रक्चर अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों जो लैक्टोज वाला टॉपिक है उसमें भी आपको थोड़ी सी थ्योरी पढ़नी है और इस, उसका स्ट्रक्चर अच्छे से पढ़ लेना है। फिर आपका जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है एक सुक्रोज। तो सुक्रोज का जो स्ट्रक्चर है बहुत ज़्यादा सरल है, आप इसको अगर समझेंगे और पढ़ेंगे बहुत ज़्यादा आसान भाषा में हमने इसको लिखा है। तो पहले आप पढ़ेंगे सुक्रोज होता क्या है। तो ये ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज से मिलकर बना होता है। जो सुक्रोज होता है यह ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज से मिलकर बना होता है। तो दोस्तों ग्लूकोज का भी स्ट्रक्चर आप देख चुके हैं पहली वीडियो में और फ्रक्टोज का भी साइक्लिक स्ट्रक्चर आप देख चुके हैं। तो यही बात इसमें लिखी है, ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज से मिलकर बना होता है सुक्रोज और इसकी जो लिंकेज होती है उसको वन कामा टू के नाम से जानते हैं, यानी वन कामा टू जो ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होती है उसको वन कामा टू कहते हैं इस वाले स्ट्रक्चर में सुक्रोज के अंदर। और प्रीवियस वाले जो स्ट्रक्चर थे उनमें कौन सी लिंकेज बन रही थी, beta one comma four glycosidic bond उसमें बन रहा था। उसके बाद यह नॉन रिड्यूसिंग शुगर होता है और यह राइप फ्रूट्स यानी जो कच्चे फ्रूट्स होते हैं उनके जूस में पाया जाता है। जैसे पाइनएप्पल जो अनानास होता है उसके जूस में सुक्रोज पाया जाता है और शुगर केन गन्ना के जूस में बहुत ज़्यादा सुक्रोज पाया जाता है, हनी यानी शहद में पाया जाता है। इन सब में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सुक्रोज पाया जाता है। और जो कैरेट रूट्स होती हैं उसमें भी सुक्रोज बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो दोस्तों आप पहले सुक्रोज का थोड़ा सा इंट्रो लिखेंगे एग्ज़ाम में, अगर आपका शॉर्ट में आता है तो आप उसमें इंट्रो लिख देंगे और अगर आपका लॉन्ग में भी आता है, लॉन्ग में आपका क्वेश्चन आएगा डिफाइन Diasaccharide, तो आप Diasaccharide को थोड़ा सा डिफाइन करेंगे। फिर उसके जो हम आपको Maltose, लैक्टोज और सुक्रोज वाले टॉपिक बता रहे हैं, इन तीनों टॉपिक को एग्ज़ाम के अंदर आप लिख देंगे। तो सुक्रोज का स्ट्रक्चर क्या बना हुआ है पीछे देखिए, सुक्रोज का स्ट्रक्चर किससे मिलकर बना होता है पहले आप इसको देखिए, ग्लूकोज और फ्रक्टोज से मिलकर बना होता है। तो आप पहले ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बना लीजिए। जो ग्लूकोज वाला स्ट्रक्चर है वह आप इसमें देखिए बना हुआ है, उसकी साइक्लिक स्ट्रक्चर बना हुआ है। और उसके बाद जो फ्रक्टोज वाला स्ट्रक्चर है, फ्रक्टोज का भी स्ट्रक्चर बना हुआ है। फिर आपको क्या करना है, यानी जो ग्लूकोज है उसकी फर्स्ट पोजीशन का ओ एच जो आपका फ्रक्टोज का सेकंड पोजीशन का जो एच होता है उसके साथ बॉन्ड बना ले लेगा और एच टू ओ के रूप में निकल जाएगा, यानी वाटर के रूप में निकल जाएगा। और देखिए सामने एक आपका स्ट्रक्चर बनकर आ जाएगा सुक्रोज का, यानी यहाँ से ये ऐड हो जाएगा क्योंकि ओ के साथ दोनों स्ट्रक्चर ऐड हो जाएंगे और आपका सुक्रोज वाला स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों जितना भी आपका टॉपिक था Diasaccharide के अंदर हमने इसको बहुत ही अच्छी तरीके से कवर किया है। दोस्तों इसमें आप अगर पहली वीडियो देखेंगे और आप पहले साइक्लिक स्ट्रक्चर को याद करेंगे उसके बाद ही आपको इन स्ट्रक्चर को आपको बनाना आ पाएगा। अगर आपको स्ट्रक्चर नहीं याद होंगे वो वाले तो दोस्तों आप कितनी भी कोशिश करेंगे आपको स्ट्रक्चर समझ में नहीं आएंगे। तो आप कोशिश करें कि जो पहली वीडियो हमने बनाई है उसके पहले आप नोट्स अपने बनाइए या पीडीएफ के द्वारा लीजिए ग्रुप में ऐड होकर। और दोस्तों उसके बाद जब आप अच्छे से पढ़ेंगे उसको, फिर आप सेकंड वाले जो आपकी वीडियो बनी हुई है इसको आप पढ़ेंगे और आपका जो चैप्टर है बहुत जल्दी कवर हो जाएगा। इसके बाद आपका पॉलीसेकेराइड वाला टॉपिक है उसको हम अच्छे से कवर करेंगे और आपको समझाएंगे भी। और दोस्तों फिर उसके बाद आपका टॉपिक है qualitative test and biological role of carbohydrate. एक वीडियो में आपका क्वालिटेटिव टेस्ट और बायोलॉजिकल रोल ऑफ Carbohydrate को कवर कर लेंगे और एक वीडियो आपकी पॉलीसेकेराइड वाली हो जाएगी। तो दोनों वीडियो में आपके हम चैप्टर को कवर करके आपको ग्रुप पर पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। जो स्टूडेंट ग्रुप में ऐड हैं उनको पीडीएफ मिल जाएगी। तो दोस्तों आपका जो pharmacy लॉ एंड एथिक्स वाला सिलेबस है उसको हम बहुत जल्द कवर करके और आपके तीन चैप्टर तक हम बहुत जल्दी कवर कर लेंगे। कोलोजी का चैप्टर भी बहुत जल्द कवर करके आपका बहुत अच्छे से तैयारी करा देंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और प्लीज़ दोस्तों हमारे ग्रुप से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें, हम आपके लिए दोस्तों बहुत मेहनत कर रहे हैं। प्लीज़ धन्यवाद दोस्तों।